गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं? हम फिर से हाजिर हैं एक नई डिक्टेशन के साथ। सीरीज वही है 80, 90 और 100। सबसे पहले 80 वर्ड पीएम स्टार्ट करते हैं। ये एडिटोरियल जागरण से लिया गया है, तो आप सोर्स लिंक चेक कर सकते हैं, ठीक है, तो और अपने हिसाब से देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। 80 वर्ड पीएम डिक्टेशन स्टार्ट होगा ठीक 3 सेकंड बाद। देश की एकता अखंडता को मजबूत करने वाले ऐतिहासिक कदम के रूप में अनुच्छेद 370 की समाप्ति के बाद आज़ादी के जश्न का आकर्षण और उत्साह बढ़ जाना स्वाभाविक है। ऐसे फैसले देशवासियों को एकजुट करने के साथ उनमें अपने राष्ट्र के प्रति गौरव, समर्पण और प्रेम को बढ़ाने वाले होते हैं। इस परिदृश्य में लाल किले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के प्रति लोगों की रुचि और उत्सुकता बढ़ गई है। कई बड़े निर्णयों के साथ अपने दूसरे कार्यकाल की शुरुआत कर मोदी सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि वह नए भारत के निर्माण के अपने संकल्प के प्रति समर्पित है और उसकी दिशा सही है। मोदी सरकार के साथ एक सकारात्मक बात यह है कि उसने अपने पहले कार्यकाल में सुधार और परिवर्तन की जमीन तैयार कर ली थी। सुधारों का सिलसिला तेज कर अब इसे एक नया आयाम देने का वक्त है। एक बड़े बहुमत से शासन में आई सरकार अपने मजबूत इरादों के साथ ऐसा कर सकती है। स्वतंत्रता दिवस एक राष्ट्र को अपने भावी पथ पर दृष्टि डालने का अवसर देता है। यह अवसर हम सबको यह भी स्मरण कराता है कि भारत सरीखे देश का वांछित कायाकल्प लोगों के सहयोग से ही हो सकता है।
यह आवश्यक है कि आज जब भारत अपने संकल्प को पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, तब देश के सभी लोग अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी का न केवल एहसास करें, बल्कि निर्वाह भी करें। यह सही समय है जब लोग अपने अधिकारों के साथ साथ कर्तव्यों के प्रति भी सचेत और सक्रिय हों। उनमें छोटे बड़े नियमों के पालन का अनुशासन और परस्पर सद्भावना बढ़े। वे राष्ट्र को कुछ देने के भाव से लैस हों। इस तथ्य को समझें कि सरकार सब कुछ नहीं कर सकती है। स्वच्छता जैसे अभियान लोगों की सक्रियता से ही सफल होंगे। ये कोई बड़े काम नहीं है। इस मामले में सबसे ज़्यादा अपेक्षा यदि किसी से है तो वह देश के युवाओं से है। वे न केवल खुद को और लोगों को दिशा देने का काम कर सकते हैं, बल्कि राष्ट्रीय भावना को बल देने में भी सहायक बन सकते हैं। निसंदेह उन्हें अपने बेहतर भविष्य की चिंता करनी होगी, लेकिन उनकी चिंताओं का सही तरह से समाधान तभी होगा जब राष्ट्र का भविष्य भी निखरता हुआ दिखाई देगा। आज आवश्यकता इसकी है कि हम यह समझें कि एक नागरिक के तौर पर राष्ट्र उत्थान में हर किसी का योगदान होता है। दुनिया के जिन भी देशों ने विभिन्न क्षेत्रों में मिसाल कायम की है, वे ऐसा तभी कर सके हैं जब वहाँ के लोगों ने राष्ट्रीय संकल्प को स्वयं के संकल्प के रूप में अंगीकार किया है।
अस्सी वर्ड पीएम समाप्त हुआ। अब समय है नब्बे वर्ड पीएम का। ये स्लो स्पीड थी और इसमें ज़्यादा कुछ टफ वर्ड्स नहीं आए, इक्का दुक्का शब्द आए हैं जैसे अखंडता और कुछ हैं बस, ठीक है। बाकी तो कई दिन से हम लिख रहे हैं इसी टॉपिक पर, तो पुराने ही शब्द हैं और रूल्स आपने फॉलो किए होंगे, जैसे की दिशा में, करने वाले, के रूप में, के साथ, ठीक है। तो इस प्रकार के रूल्स अगर आपने फॉलो किए हैं तो स्पीड आपकी अनायास ही बढ़ जाएगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। नब्बे वर्ड पीएम डिक्टेशन स्टार्ट होगा ठीक तीन सेकंड बाद। देश की एकता अखंडता को मजबूत करने वाले ऐतिहासिक कदम के रूप में अनुच्छेद 370 की समाप्ति के बाद आज़ादी के जश्न का आकर्षण और उत्साह बढ़ जाना स्वाभाविक है। ऐसे फैसले देशवासियों को एकजुट करने के साथ उनमें अपने राष्ट्र के प्रति गौरव, समर्पण और प्रेम को बढ़ाने वाले होते हैं। इस परिदृश्य में लाल किले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के प्रति लोगों की रुचि और उत्सुकता बढ़ गई है। कई बड़े निर्णयों के साथ अपने दूसरे कार्यकाल की शुरुआत कर मोदी सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि वह नए भारत के निर्माण के अपने संकल्प के प्रति समर्पित है और उसकी दिशा सही है। मोदी सरकार के साथ एक सकारात्मक बात यह है कि उसने अपने पहले कार्यकाल में सुधार और परिवर्तन की जमीन तैयार कर ली थी। सुधारों का सिलसिला तेज कर अब इसे एक नया आयाम देने का वक्त है। एक बड़े बहुमत से शासन में आई सरकार अपने मजबूत इरादों के साथ ऐसा कर सकती है। स्वतंत्रता दिवस एक राष्ट्र को अपने भावी पथ पर दृष्टि डालने का अवसर देता है। यह अवसर हम सबको यह स्मरण भी कराता है कि भारत सरीखे देश का वांछित कायाकल्प लोगों के सहयोग से ही हो सकता है।
यह आवश्यक है कि आज जब भारत अपने संकल्प को पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, तब देश के सभी लोग अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी का न केवल एहसास करें, बल्कि निर्वाह भी करें। यह सही समय है जब लोग अपने अधिकारों के साथ साथ कर्तव्यों के प्रति भी सचेत और सक्रिय हों। उनमें छोटे बड़े नियमों के पालन का अनुशासन और परस्पर सद्भावना बढ़े। वे राष्ट्र को कुछ देने के भाव से लैस हों। इस तथ्य को समझें कि सरकार सब कुछ नहीं कर सकती है। स्वच्छता जैसे अभियान लोगों की सक्रियता से ही सफल होंगे। ये कोई बड़े काम नहीं हैं। इस मामले में सबसे ज़्यादा अपेक्षा यदि किसी से है तो वह देश के युवाओं से है। वे न केवल खुद को और लोगों को दिशा देने का काम कर सकते हैं, बल्कि राष्ट्रीय भावना को बल देने में भी सहायक बन सकते हैं। निसंदेह उन्हें अपने बेहतर भविष्य की चिंता करनी होगी, लेकिन उनकी चिंताओं का सही तरह से समाधान तभी होगा जब राष्ट्र का भविष्य भी निखरता हुआ दिखाई देगा। आज आवश्यकता इसकी है कि हम यह समझें कि एक नागरिक के तौर पर राष्ट्र उत्थान में हर किसी का योगदान होता है। दुनिया के जिन भी देशों ने विभिन्न क्षेत्रों में मिसाल कायम की है, वे ऐसा तभी कर सके हैं जब वहाँ के लोगों ने राष्ट्रीय संकल्प को स्वयं के संकल्प के रूप में अंगीकार किया है। नब्बे WPM डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब समय है हंड्रेड WPM का। तो अस्सी और नब्बे बहुत स्लो था और आपने वाक्यांश बनाए हैं, तो ठीक वैसे ही जोड़कर साइन छोटे बनाकर और शब्दों को जोड़कर आपको हंड्रेड WPM लिखना है। चलिए ट्राई कीजिए, स्टार्ट करते हैं हंड्रेड WPM।
देश की एकता, अखंडता को मजबूत करने वाले ऐतिहासिक कदम के रूप में अनुच्छेद 370 की समाप्ति के बाद आज़ादी के जश्न का आकर्षण और उत्साह बढ़ जाना स्वाभाविक है। ऐसे फैसले देशवासियों को एकजुट करने के साथ उनमें अपने राष्ट्र के प्रति गौरव, समर्पण और प्रेम को बढ़ाने वाले होते हैं। इस परिदृश्य में लाल किले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के प्रति लोगों की रुचि और उत्सुकता बढ़ गई है। कई बड़े निर्णयों के साथ अपने दूसरे कार्यकाल की शुरुआत कर मोदी सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि वह नए भारत के निर्माण के अपने संकल्प के प्रति समर्पित है और उसकी दिशा सही है। मोदी सरकार के साथ एक सकारात्मक बात यह है कि उसने अपने पहले कार्यकाल में सुधार और परिवर्तन की जमीन तैयार कर ली थी। सुधारों का सिलसिला तेज कर इसे अब एक नया आयाम देने का वक्त है। एक बड़े बहुमत से शासन में आई सरकार अपने मजबूत इरादों के साथ ऐसा कर सकती है। स्वतंत्रता दिवस एक राष्ट्र को अपने भावी पथ पर दृष्टि डालने का अवसर देता है। यह अवसर हम सबको यह भी स्मरण कराता है कि भारत सरीखे देश का वांछित कायाकल्प लोगों के सहयोग से ही हो सकता है। यह आवश्यक है कि आज जब भारत अपने संकल्प को पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, तब देश के सभी लोग अपने हिस्से की जिम्मेदारी का न केवल एहसास करें बल्कि निर्वाह भी करें। यह सही समय है जब लोग अपने अधिकारों के साथ साथ कर्तव्यों के प्रति भी सचेत और सक्रिय हों। उनमें छोटे बड़े नियमों के पालन का अनुशासन और परस्पर सद्भावना बढ़े। वे राष्ट्र को कुछ देने के भाव से लैस हों। इस तथ्य को समझें कि सरकार सब कुछ नहीं कर सकती है।
स्वच्छता जैसे अभियान लोगों की सक्रियता से ही सफल होंगे। ये कोई बड़े काम नहीं हैं। इस मामले में सबसे ज़्यादा अपेक्षा यदि किसी से है तो वह देश के युवाओं से है। वे न केवल खुद को और लोगों को दिशा देने का काम कर सकते हैं, बल्कि राष्ट्रीय भावना को बल देने में भी सहायक बन सकती हैं। निसंदेह उन्हें अपने बेहतर भविष्य की चिंता करनी होगी, लेकिन उनकी चिंताओं का सही तरह से समाधान तभी होगा जब राष्ट्र का भविष्य भी निखरता हुआ दिखाई देगा। आज आवश्यकता इसकी है कि हम यह समझें कि एक नागरिक के तौर पर राष्ट्र उत्थान में हर किसी का योगदान होता है। दुनिया के जिन भी देशों ने विभिन्न क्षेत्रों में मिसाल कायम की है, वे ऐसा तभी कर सके हैं जब वहाँ के लोगों ने राष्ट्रीय संकल्प को स्वयं के संकल्प के रूप में अंगीकार किया है। डिक्टेशन समाप्त हुआ और आई थिंक आप लोगों ने लिखा होगा। बहुत ही इजी था, कुछ भी ज़्यादा टफ नहीं था। आपको बता दूं कि इसका PDF आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पे। अब Telegram चैनल कहाँ से मिलेगा, तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, ठीक है। और अगर आपको डायरेक्टली Telegram पर सर्च करना है तो यूज़र नेम सर्च कर सकते हैं ई डिक्टेशन या फिर ई स्टेनो, दोनों चैनल हमारे मिल जाएंगे वहाँ पे और PDF आपको वहाँ पे मिल जाएगा। अब रही बात वाक्यांश और कठिन शब्दों की, तो ये आपको मिलेगा फेसबुक पेज पर। फेसबुक पेज की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, ठीक है। इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और अदर अकाउंट्स की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप फॉलो करके हमारे नेटवर्क के साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है। ओके, अब बात करते हैं पैराग्राफ बनाने की। बहुत ही सिंपल है। तो ये एक राइटर हैं कोई, इन्होंने टॉपिक लिखा है कि जो 370 हटाई गई है उससे स्वतंत्रता के जश्न में चार चांद लग गए हैं। चलिए अब इनकी स्पीच को चार पैराग्राफ में हम बांट देते हैं। कैसे? पहला है कि ये जो इस मतलब हटाया गया अनुच्छेद, उससे उत्साह बढ़ जाना एक स्वाभाविक बात है। इससे न केवल उत्साह बढ़ा है बल्कि लोगों में समर्पण बढ़ेगा देश के प्रति और जिम्मेदारी बढ़ेगी, और ये सब उनके संबोधन को अभी तक जो नहीं सुनते थे वो लोग भी अब मोदी जी की स्पीच को सुनेंगे, ठीक है।
और अब ये सब क्यों कर पाए हैं, इसमें आखिर में कुछ ये भी लिखा है कि ये सब मोदी सरकार क्यों कर पाई, क्योंकि उसने पहले कार्यकाल के दौरान सब कुछ कर लिया था कि बस भैया अब हमारा टारगेट ये है, उसने अपनी पृष्ठभूमि तैयार कर ली थी कि अब हमें ये ये करना है, ठीक है। अगला अगला पैराग्राफ ये है कि स्वतंत्रता दिवस क्या होता है। तो ये किसी भी राष्ट्र के लिए अपने आने वाले भविष्य की तैयारी कि हम क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या हमें करना है, ये सब डिसाइड करने का एक छोटा सा पल होता है। तो उसको हमें मतलब डिसाइड करना होता है। इस पे जो स्पीच देंगे वो हम कि ये हमने अभी तक अचीव किया है और हम ये करने वाले हैं, ये हमारी योजनाएं हैं। इस प्रकार से कोई भी राष्ट्र ये तय करता है। अब ये होगा कब? ये इससे होता है जबकि लोग वहाँ सपोर्ट करें। सरकार कोई नियम बनाती है कि रेड सिग्नल पे क्रॉस नहीं करना है, तो ये नियम बनाया सरकार ने, अब क्रॉस कौन नहीं करेगा? पब्लिक ही तो क्रॉस नहीं करेगी। तो ये नियम कब सक्सेस होती हैं? जब पब्लिक वहाँ की सपोर्ट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर वही है कि अब जैसे गवर्नमेंट कुछ भावी योजनाएं बनाती है तो पब्लिक का दायित्व है कि वो अपनी जिम्मेदारी को समझे, अपने अधिकारों को समझना अच्छी बात है, पर अधिकारों के साथ-साथ अपने दायित्वों का, अपने कर्तव्यों का भी निर्वाह करे, उन्हें समझे, ठीक है। लोगों में एक दूसरे मतलब सद्भावना रहनी चाहिए, ये सब बातें सेकंड पैराग्राफ में। और तीसरा पैराग्राफ जो है स्वच्छता अभियान जो पिछले कार्यकाल में चलाया गया था, तो उन्होंने कहा है कि इसमें इस अभियान में विशेष रूप से हमने युवाओं से अपेक्षा की है, और क्योंकि वही न केवल अपने ग्रुपों में बल्कि एक सेकंड मतलब उच्च जैसे कहेंगे ना युवा से श्रेष्ठ, तो बुजुर्ग लोगों में और तमाम लोगों में एकता कर सकती हैं, देश की भावना जगा सकती हैं, ठीक है। तो ये विशेष रूप से युवाओं से अपेक्षा की गई है। अब दूसरी चिंता ये भी जाहिर की गई कि न केवल वो योजनाओं को पूरा करते रहें बल्कि अपने भविष्य की भी चिंता करें, पर अगर वो सपोर्ट करेंगी हमारी योजनाओं का, देश के नियमों का, देश के उनका प्रक्रियाओं का, तो निश्चय ही उनकी चिंता जो कि उनकी भविष्य के प्रति है कि हमें रोज़गार मिले, ये सब बातें हों सब, क्योंकि जब गवर्नमेंट सही तरीके से चलेगी तो जाहिर सी बात है विकास होगा, विकास होगा तो रोज़गार के अवसर निकलेंगे, सब कुछ खुशहाली आएगी। तो वही युवाओं से अपेक्षा की गई है कि वो फॉलो करें और सहयोग करें, ठीक है। आखिरी पैराग्राफ ये है कि आज सभी लोगों, मतलब अब युवाओं से बात नहीं हो रही, अब सभी लोगों से बात हो रही है कि आज सभी लोग यह डिसाइड करें कि हमें क्या करना है, सरकार ने क्या किया है, हमारे क्या दायित्व होते हैं, क्योंकि कोई भी राष्ट्र सरकार की वजह से महान नहीं होता, बल्कि वहाँ के पब्लिक की जागरूकता, सहयोग और समर्पण की भावना से महान होता है। वही राष्ट्र विकास करता है जो जहाँ की पब्लिक अपने राष्ट्र के प्रति अपनी कर्तव्यों का निर्वहन करे, अपनी मतलब से जागरूक रहे, समाज का, देश का विकास करने में पूरा योगदान दे, वही राष्ट्र कुछ कर पाता है। अभी तक जिन्होंने कुछ किया है वहाँ की पब्लिक सपोर्ट करती है। यूएसए की अगर हम बात करें तो वहाँ पे समझ सकते हैं आपके कितने रिस्पॉन्सिबल पीपल होते हैं, ठीक है। तो वही अपेक्षा की जा रही है कि सभी लोग बने रिस्पॉन्सिबल, तभी देश का विकास होगा, तभी कोई हम अचीव कर पाएंगे। तो ये थे चार पैराग्राफ, ठीक है। इस प्रकार से आप स्पीच को खुद ही समझ जाएंगे कि पैराग्राफ कहाँ बन रहा है, ठीक है। तो आई थिंक डिक्टेशन पसंद आया होगा। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, निगेटिव पॉजिटिव कमेंट चलेगा। और हाँ, जो लोग मास्टरमाइंड हैं, लिख लेते हैं अच्छी स्पीड में, वो लोग कृपया साइन बनाकर शेयर ज़रूर करें ताकि हम अन्य मित्रों को आपके साइन बता सकें और उन्हें भी कुछ बेनिफिट हो सके। इतना तो आप कर ही सकते हैं। Thanks for watching and thanks for being here. मिलते हैं जल्द ही।